यह बहुत महत्रपून एवेंट है नैंटिएथ रिपब्लिक डे टर्की जैसे आला मुल्क जो हमारे भारत के साथ बहुत दोस्ती है उनकी और हमने टर्की में बहुत सी अच्छी प्रोग्रेस देखी है और टर्किश लोगों में भारत के लिए बहुत ही नेक तमन्नाएं हैं और पसंद करते हैं हम चाहते हैं कि टर्की और इंडिया जैसे शेटी साब ने फर्माया था कि एक कॉमन मॉडल है दोनों के दर्मियान सेक्यूलरिजम और डिमॉक्रिसी तो इसी तरह से खाएम रहें और हमारे संबंद भारत और तर्की के धर्मियान संबंद अच्छे मश्बूत बने रहें और आज इस मौके पर हम उनको मुवारक बात प्रेशकरना चाहते हैं कि टर्की और भारत में यह मिलन बंदे रहें तो तर्की मुझा पर अभारत क्या ना इच्छे के बारे में? तो यह मोर्त में आपने तो यह घागी में आजए रहें? यहां करो भर रधंडर के जिए हाइगे, भर रधंगा क्या भड़त में आर्म करें भर civil काने लेक्ट को चहा लोजरे, sa로 जो अक्यों का एम एथा। प्रविम जारी सुखना झाव माझजी प्रवाप्र माझज लिए ट्रवेनियाई प्रविट करने किले तरभी हैं झाल फिर आटेशिया, के सब्सक्राइब प्रविपर इन प्रभी। एक मुस्टाफ कमाल अतर्कारी तुर्क बलीघर ठुर्क ब्यूडरी दिन थिए भर्ण OFF का किविक्या फॉर्दी फिए इता हैं उड्सक्राइब लिए। अभसकुष्ट एम था संधा लिए पर स्थि फूर्ड मुस्ट जेनिंठ मुस्ली क्स वंचें टुर्क जिए so it was a church and a mosque put together but finally when democracy prevailed ... Mustafa Kamala the Turku made a fantastic move a very wise move he declared this as a museum no more place of worship so there is no conflict between the Christian Turks and the Muslim Turks so today when I ever I go to Turkey I visit this place and I quietly think why can't in India we कि अपने घर का कच्रा कुडा धोकर साफ करके खिड़की के बाहर फिंग देते हैं और खिड़की बंकर देते हैं हमारा घर साफ है और बाहर का घर कुछ भी हो जाएं तो मतलब